बाई मैं अपना बुड़ापा खरीदने के लिए जवानी बेचना नहीं चाहता हूँ तो इसलिए मैं जा रहा हूँ बाईक ट्रिप पे डोड ट्रिप पे आप आ रहे हों क्या वेल्कम, वेल्कम, उधर देखो, फैंकर तूफान आने वाला है इधर, फैंकर तूफान आने वाला है Jutra, आने वाला है वाला है आने वाला है, अब ही टाइम हो चुक है और फैनली मैं जा रहा हूं रोट ट्रिक पे तो एक टेल बैक रैडिंग जैकिट रेडी मेरा हेलमेट भी इधर रेडी है तो अभी जस्त बाइक में सामान पैक करेंगे और निकलेंगे रेडी टू गो तो यहां से हम लोग निकलेंगे कहां देराद उनकी साइट पे मैंने मैप लगा लिया प्रिप भी जीरो-जीरो कर लिया फिलाल तेल तो है 100 किलो मेटर अट लिस्ट बहुंच जाएंगे चले जाएंगे यहां से इसनी बइस्टिल रास्ते में कहीं पे भी मुझे अगर पेट्रोल परम दिग गया इधर से जाती है शुरू में तो मैं पेट्रोल फिल करवा लूँगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो फिलाल तो चलो आज की जर्णी स्टार्ट करते हैं तो सोचा था चार बजे के अंदर-अंदर निकल जाए बट वैकिंग वैकिंग करने में सब कुछ करने में थोड़ा लेट हो गया अभी इग्जेक्टली टाइम हो चुका है चार बच कर बाइस मिनिट मैं हूँ ग्रेटर नॉड़ा और यहां से मैं टीविएस रॉन इन लेके निकल रहा हूं एक एडवेंचर रोड ट्रिप पे तो चलो टेल टावन मेट्र स्टेशन के सामने प्रिटर रुपम तो खुला है यहां से थोड़ा टैंक फूल करवा लेते हैं राम राम भाईया टैंक फूल करो फाइब फॉल जीरो पांट्सोगेरा आपस बस थीक है इससे जादा निकानना पॉइनली पेट्रोल फेल पांट्सोगेरा पॉइन नाइन्टी रुपीज वही पांसोगा रुपेगा पेट्रोल अभी एग्जैक्ली टाइम हो चुक है फोर थर्टी थरी और निकल चुका तो आल्रेडी हम लोगों ने कितना किलोमेटर कावर करा, 2.4 किलोमेटर कावर कर लिया, वाव, फैंटास्टिक, और मैं यहां से जा रहा हूँ, अभी का जो फिलहाल डेस्टिनेशन है वो देरादून, देरादून पहले पहुंचता हूँ, फिर देखूंगा वहां से कहां त बंदे रहो, वीडियो में बहुत अच्छा अच्छा व्यूज मिलने वाला है, और बहुत दिन से वेट कर रहे थे, बहुत दिनों बाद एक, फिर से एक मज़ेदार रोड ट्रिप, लेट्स गोू। प्रेटर नणाड को बाइब बोल दिया तो मैं भी जा रहा हूँ, गाजियबद के तरफ गाजियबद होके, वहां से मोस्ट प्रबबली मेराठ होते हुए, मैं निकलूंगा, और मैं गूगल में यूस नहीं करूँ, मैं यूस करूँ मैपल, मैं अब लोग बस एक चीज ब खलाइट लगा ठाव अंधिर रहना ये उफ्कान कर रहे क्योंकि रोगा दिनका यह वह अच्छे से काम कर रहे है तो यह वालइट बहुत अच्छे से ज़ हम कर रहा है यह ज़स्ट बताने के के मिको आप homemade camera on किया अधे सामने का gar To Hobo ओहो क्या ही नजारा है तो प्रोमेस ऐसे आ रहा है नहीं आ रहा है समझ नहीं आ रहा है बट आखों से जो देख रहा हुना पहुत ही प्यारा बहुत ही प्यारा आज के जर्णीगा फस्ट टोल प्लाजा लेकिन इस टोल प्लाजा में मुझे नहीं देना परेगा टोल तो मेरे नौइडा कोलगाता वाले वीडियो में बहुत सारे लोग कमेंट किये थे भाई बाइक के लिए टोल येस एबसलूटली करें आज अफ नाव मैंने मैंने तीन फैसरे जर्णी किया है तो मुझे पता है पूरबन चल टोल पूरबन चल एक्स्ट प्रेश वे में तो वाइक के लिए पिर टॉल लगता है बैट अधार कोई भी एक्सप्रेस वे में तो नहीं लगता मेरे भाई लेकिन आज के जर्णी में जितना भी जितना भी तोल मुझे देना नहीं परेगा तो आगे बोट देख रहा है हरी दुआर मिराट सिधा सिधा निरेट को हम लोग पीजे छोड़ दिये और हम लोग आपे जा रहे है टूवर्ट्स हरी दुआर की तरफ वही तो दिखा रहा है लेकिन यहां पर पुछ बताने रहा है कौन सा रोट तो मैं बताने पा रहा हूँ एकदम मैप की भरोसे जा रहा हूँ आना तर 184 किलो मेटर बाकी है और हमारे जन्दी का 83.8 अलमस्ट 84 किलो मेटर रन तो एटे स्ट्रेच एट लिस्ट 100 किलो मेटर तो चलाएंगे बाइक बहुत ही जबर्दस परफॉर्म कर रहा है बहुत ही जबर्दस परफॉर्म कर रहा है तो हंड्रेट किलो मेटर तो आराम से अड़े स्टेज तुम एकी स्टेप में चला लोगे रॉनिन को यार तो लेट्स गो सुभा का किरन तो दिख गया लेकिन सूरज चाचा भी तक आया नहीं तो चलते आगे देखते कितने बज़े लोग जब लैंस डाउन का ट्रिप किये थे तो आई बिलीफ इसी रोड़ पे किये थे तो यही वाला रोड हम लोग फॉलो किये थे तो आई थिंग से अवी रोड पर लोग जा रहे है ये से मिरोड पर लोग जा रहे लेकिन आगे से दाए भाए कुछ वोगा डिफरेंट वेलकम वाँ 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 सुवा की क्या नजार है भाई सुवा की रोड की क्या नजार है वेलकम बैक गाईस बंस अगें रोड ट्रिप में मेरे साद आप सबको स्वागत है मैं निकल कया रोड ट्रिप पे आज है 27th of September Friday मुझे तो डल लग रहा है आगे का बारिश हो जाएगी और मुझे रेंगोट निकालना परेगा लेकिन मेरे पास एक मज़े की वाद यह है आपर वाला है लुवर वाला है नहीं तो अगर ज्यादा बारिश हो गई तो मुझे कहीं पर रुकना परेगा बहुत ही डल लग रहा है सामने का बादल देखके भाई कि क्या करे क्या करे आप लोग बताओ कमेंट करके बारिश होगी नहीं होगी जल्दी से कमेंट करके बताओ बारिश होगी आगे या नहीं होगी यह हम लोगों का सेगेंड टोल प्लाजा है स्ट्रिप खार दो नंबर टोल प्लाजा क्रॉस किया जहां पे बिलकुल भी टोल नहीं लगा मेरे भाई लोग तो चलो आगे की और यात्रा जाड़ी रखे कितने लंबे लंबे ट्राखे है भाई इसी की साथ इस जर्णी का 150 किलोमेटर कम्लीट हुआ और वे लेफ्ट वेट 119 किलोमेटर ओनली अगर बारिश नहीं होता है के तो कोई दिक्कत वली बात नहीं यहां से हरिद दुआर और 76 और 77 किलोमेटर के हासपस है और वहां से तो देरादून जादा दूर नहीं होगा लेकिन देरादून जाड़के वहां से पिर कौंसे साट पर जाना है मुझे पाहारों में जाना ये डिसाइड करके निकले थे फिर देरादून पहला डेस्टिकन था ये डिसाइड करके निकले हैं लेकिन वहाँ से फिर कहा जाएंगे ये डिसाइडड नहीं है तो यह वहाँ पर जाकर रिसाट करूंगा कि कहा जाना है तो देखता हूं आसपास कहीं पर अगर चाय पानी का दूगाने रुकते हैं यहां से हम लोगो डाइवर्शन लेना है यहां से लेना है राइट की तरफ अगर देरा दून जाना है तो हम लोग लेंगे यह वाला रोड ओके लेकिन जितनी पूस सेट पर हम लोग जा रहा है तरह अच्छ इधर से चाई पी लेते हैं चाई की बहुत बरी तलब लगी है ब कर दो कि अधरिक सिक्स्टी किलो मिटर पर नॉन स्टॉप राइड राइड रॉनिन आप लोग इससे अंदधा लगा सकते हो थोड़ा कंफड़बल तो है गारी सामने का बाधल देखके तो मुझे डरी लग रहा है भाई आगे जाके बारिश ना हो हो लेट्स गो देन्स को में बाधल दो कि आर नॉटी कि यह अन्ट पर लेश्रू आपली प्राइड रुट लूूर प्राय रेचिए पड़ अब्धा लाट्रू टें तू किलो मेटर फ्रॉम देरादून, एक सो दो किलो मटर जाएंगे तो देरादून पहुंच जाएंगे, फिर देखेंगे वहां से कहा जाना है, तो रोट कंडिशन इस गोट, सिर्फ एक ही प्रॉब्लम दिख रहे है मुझे, वह है बादल और बारिश नहीं हो जाए, आपक मुझे न, the darker the clouds, the brighter the right fields, अभी ऐसा ही लग रहा है, मुझे exactly ऐसा ही लग रहा है, भाई आप ये देखो, उधर देखो, कैसा लग रहा है, देखो पूरा, ओफ, माइग गॉड, ये तो मुझे लग रहा है कि भयंकर तूफान आने वाला है इदर, भयंकर तूफान आने वाला है, I'm sure कि उधर जबर्दस्त बारिश हो रही है, जबर्दस्त बारिश हो रही है, जबर्दस्त बारिश हो रही है, यार, ग्रेटर नड़ा में वेदर कल का इतना साफ था, इतना सही था, मैंने सोचा बारिश बारिश कुछ नहीं होएगा, बड़ी यहां पे तो आके पुरा एक्तम पुरा डिफरेंट लग रहा है देखो जास तब चारो ओड जस देखो यार पुरा काले बादल चाय हुए है पुरा काले बादल जो भी हो एक्सपरियेंस कर लेंगे और जल्दी से मुझे रेंकोट सामने में रखा हुआ है लागेज में ताके जब भी ज़रूरत पर है मैं उसको निकाल के बेहन तखा हूँए हुए जिसका कर तो वह स्टार्ट होई गया बहुत जोर की बारी स्टार्ट हो गई और रस्ते के वह साइट पर मैं बाइक खरा करके तो अंदर आके एक शेट के नीचे खराओं आओं ताकि मेरा कैमरा वगरा पैंड वगरा ना भीग चाहे वेलकम बैक वंस अगेन वेलकम बैक इसलिए बोला क्योंकि भाई 170 किलोमेटर के बाद इतनी जोर से बारिश आ गई इतनी जोर से बारिश आ गई के भाई क्या ही बोलू कुछ दूर तक तो भाई दिखाईने दे रहा था मजबूरों एक जगा रोकना परा देखो मेरा जीन स्पीन्स पूरा भीग गया तो मैंने अपना रेंकोट अपर वाला निकाल के पहन लिया था गोप्रो अगरा सब खोल के बैक के अंदर रख दिया था लेकिन उसके बाद फिर जब 20-30 किलोमेटर आ गए यहां पर देखो बिलकुल भी बारिश नहीं हुई है बिलकुल भी बारिश नहीं हुई है तो यह चैलेंज रहता ह है है जब बाइक में हम लोग रोट रिप करते हैं तो यह चैलेंज तो रहेगा बट स्टिल यह जस्ट लेफ्ट वेट अनदर 62 किलोमेटर सब्ली अंदर टाइम इस नाइन अ क्लॉक तो एस पर अपर तो मैप 10.38 के अंदर हम लोग पहुच आएंगे देरा दून अगर देर तो फिर देरा दून से कहां जाएंगे वहां से तो सब आल्मोस्ट पास-पासी यह देखो यहां से दिख रहा है देरा दून 63 किलोमेटर मुसोरी 95 किलोमेटर गागल हरी 2 किलोमेटर और यह नया एक्सप्रेस वे में नाकल से थोड़ा आगे आके फिर एक्स राइट लेके यह वाला एक्सप्रेस वे स्टार्ट होता है तो यह एक्सप्रेस वे किता का नाम क्या है एक बर मुझे गूगल से देखके पता करना पड़ेगा लेकिन नजारा बहुत मस्त है अभी नजारा जो दिख रहा है क्लावडी वेधर है हम लोग अपना सफर का 212 किलोमेटर कंप तो यह पांच नवबर टोल है टोटल जार्नी का यह पांच नवबर टोल इससे पहले और दो चला गया जो मैंने बारिश में किया था तो भाई यहां पे रस्ता भीगा हुआ है फिट मुझे डल लग रहा है बारिश नहाजा है मैं रेंकोट फिर चांधर कर दिया तो ऐसे भी भाई भारिश हो चाहे जो भी हो यह रोड ट्रिब में तो मज़ा आ रहा है मुझे दो धूब नहीं है पुरा क्लावडी वेदर है औ और गरम तो बिल्कुल भी नहीं है गर्मी नहीं लग रही है आई थिंक जीतना उस आपर साइड में मैं पहुच होंगा उतनी इस्ते इसतर ठंडी लगनी स्टार्ट होगी तो फिलाल तो मस चल रहा है मज़े आ रहा है ट्रिब में सीधा हरीदवार और 50 किलोमेटर यहां प मास्ता चले जा रहे अब देख रहे हो यह इसमें जाओ तो आप हरीदवर की साइड में चले जाओ गए और मैंने ले लिया राइट हन सेट वाला रोट जो डेरादॲूं के सट बिजा रहा है तो वह वह रख चला जाएगा अपका हरीदवार और सिधा चला जाएगा आपक देरादुन कुछ-कुछ रोड तो यहां तक मस्त है लिकिन बीच-बीच में ना डाइवरिशन है तो वहां पर तो रही देखके चलाना पड़ेगा वैसे आसपास का नजारा तो माइन ब्लोइंग है पेरी पेर है सामने क्लावडी क्लावड है रोड का भरपूर मजा आ रहा है फाइनली फाइनली थोड़ा सा धूप देखने को मिला यहां पर लेकिन यह पर्टिकुलर रोड पर डाइवरिशन भाई बहुत है आगे का यह क्लियर हो जाए ना तो सबसे बेडर रहेगा बादल क्लियर हो जो मुझे अभी तक दिखा नहीं एक्छानी इतर इतना ट्रॉक देख रहे हो डाइवरिशन का हाल इसके वज़े से जैम बहुत स्पीड मेंटेन कर पाना थोड़ा मुश्किले इस सिचुएशन के धूलूरा थे हुए पहले वाला ट्रॉक और इसको कर लिए हमने क्रोस ट् तो अभी तो अभी तो अच्छा लग रहा है रोड का उपर से प्लाउट्स का आसपास के इन्वारिमेंट का सिर्फ बारिश मत हुए हो भाई तो अनदर थड़ी त्री क्लिमीडर लेफ्ट फिप्टी फोर मिनिट के आसपास लगेगा पहुँच आएंगे तो अभी वन वे मतलब सिंगल लेन स्टार्ट हो गया और दोनों साइड अब देख रहे हो जंगल टाइप का है बट ये फोरेस्ट एकने जंगल लेकने मुझे ने बता वरड़ अभी यहां पर तो ऐसा लेन स्टार्ट हो गया है सिंगल लेन 9.35 और अन्ट वेर लेफ्ट व बट रास्ता तो भाई बहुत ही प्यारा लग रहा है है ना रोड ट्रिप का तो यही मजा है मतलब जो जो रास्ते से आप जा रहे हो रास्ते का नेचर ब्यूटी अचा बारी स्टार्ट हो गई तो आई अलसो हब टू स्टॉप जा नहीं सकते कैमेरा अंदर करना से और 12 किलोमेटर की दूरी पे दे रादुन यहां पर देखो कितना धूफ है कुछ देर पहले वहां पर भारिश हो रही ही थे जवर्दस्ट बारिश जबर्दस्ट कॉंक्रेट की जंगल से आके नेचर की जंगल पर आके अच्छा फिल हो रहा है जितना ओपर जा रहा हो ठंड़ा मैशूज हो रहा है, ग्रीनेरी दिख रही है, यहाँ पर जिग जाग है, जिग जाग करके रखा है उत्तरखंड पुलीस ने, तो चलो आगे पहुंचते हैं, पहुंचते हैं देरादून, उत्तरखंड की राजधानी, नजारा देखो, दो साइट का पेर, और दूर से दिख रहा है पूरा देरादून का शहर, वाम वेलकम तू उत्तरखंड, तो उत्तरखंड में यह हम लोग प्रविश कर गए, हिंदी थोड़ा मेरा खराब है, एडजस्ट कर देना भाई, देरादून सेटी, यहाँ पे तो बारी से, अटलिस्ट नहीं है, अब आगे जा लेकिन मुझे तो सीधा दिखा रहा है, कहां जाना है मुझे, यहार एक अच्छा से चाय का शॉप नहीं मिल ला है, जहां पर मैं थोड़ा चाय भाई, पीक एक डिसिशन ले सकूँ के, कहां जाना है, एक्च्वेली, तो लेक चाय का दुकान ढूनते है, सबसे पहले, मैं बात बता हूँ, मैं सुभा सारे चर बज़े जो निकला होना, सारे चर बज़े से मैं कंटिनुवस ले राइट कर रहा हूँ और मुझे बिल्कुल भी थकान नहीं हो रहा है, I don't know, मतब क्या हुआ है, एक जब एक दो बार बारिश के लिए रुका था, और एक ब्रेक लिया मैं कंटिनुवस ले राइट कर रहा हूँ और मुझे थोरी से थकान भी नहीं हो रही है, यह मतब जादू हो गया तो फाइनली सुंदर सी जगह में मुझे मिला एक छोटा सा टी शॉप और मैं भी अपना चाय एंजोई कर रहा हूँ और उसके साथ सोच भी रहा हूँ के य देरादून बे ऐसे सीटी ही है ऐसे सच कुछ खास है नहीं तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि यहां से मैं निकलता हूँ कहां के लिए वावा क्या भी वा रहा है यहां से मैं निकलता हूँ कहां के लिए यहां से मैं निकलता हूँ धनौल्टी के लिए तो यहां से मैं अ कोई प्लान तो है नहीं कितना बज़ता है पहां पे पहुंसने के लिए उसके बाद करेंगे कि मुष्वरी पे रुखेंगे या सीधर धनोल्टी जाएंगे तो देखते थे तो चलो चलो मेरे साथ धनोलडी आज, रोड ट्रिप पे, तो अभी तक ना मैंने कुछ ब्रेकफास्स भी नहीं किया, भूग भी नहीं लग रहा है, I don't know क्या हुआ है, तबियत खराब हो रहा है क्या हो रहा है, लेकिन तबियत खराब तो लगनी रहा है, एनरजी तो कम नहीं हुआ ह मैं हराइड तो करने का भी मन कर रहा है मुसोरी रोट पे मुसोरी रोड होके मुझे धनोलडी जाना परेगा तो यह से लगपग लगपग 30 किलो मेटर के असपास होगा और मैंने जब पूछा तो यह लोग बोले ही सीधे सीधे ही रोड है तो इदर उदर कुछ जाने के कोई जरूरत नहीं है तो मैंने मैं भी नहीं लगा या बट पॉंचता हूं मैं उसके बाद डिसाइड करेंगे के थनोल्टी तक जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे लेट्स गो वाव सीरव व्यू कैसा लग रहा है वह एक मंदीर है और यहां से पूरा देरादून सिटी का व्यू अब बताओ कैसा लग रहा है आसम ना मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है दिस इस जस्ट अमीजिंग अमीजिंग मैं कोशिश करेंगे जल्दी पहुंच है उपर बादल देख रहा हूं बहुत बादल है यार अभी भी सतराटर क्लोमेटर जाना है मुझे क्या करू लेकिन सिनरी बहुत प्यारा हो इस लिए नहीं जोड़ना यह जरना कौन सा है एडों लोग भी आपर दिस इस लिए नहीं रूका क्योंकि बारिश आ रहा है और मेरा मैं फिर से भीगना नहीं चाहता हूं जिसके लिए मैंने नहीं रूका यहां पर तो ऐसे देखा जाए तो यहां पर तो हर मोर पे कुछ अकुछ नकुछ है खसाना सामने रोड देगो बादल उसे बहाँ हूप इतने सुन्दर लग रही है एक डिस नाइस सामने जब भी टूंक आजाता है तो दिक्कत हो जाती है तो समनी कुछ बिक्ता नहीं हाँ जारा है नहीं आरा और इधर पूरा बादल उसे ठख गया है इधर पूरा बादल उसे ठख गया इधर देख रहो लेफट हंसाइड है पूरा बादल उसे ठख गया बहुत बाइकर्स दिख रहे हैं मुझे यहां बहुत बाइकर्स दिख रहे हैं बाइक लेके आए हैं साफ फोटो वीडियो बना रहे हैं वाउ सफर नामा क्या ही लग रहे हैं एक दम बढ़िया ओफो दोड़ क्या दिखाओ क्या ना दिखाओ समझे नहीं आया है मुझे खूब सूरत ये जगा है सी मुझे आनदे फोकलूमिडर्स यही है यही है रिफ्रेश्मेंट दारू पाटी से मुझे तो बेडर लगता ही है वाइक में ट्रिप करना केंपटी फोल्स तो पारीस के मुझाँ पर है केंपटी फोल्स ही रहेगा सोच रहा हो अधर जाने करो तो रिटसी क्या रोता है मसुरी आगे देग रहा है यही है मसुरी आज और धनोल्टी के साइट नहीं जाएंगे आज मसुरी पर रहेंगे क्योंकि वेदर अच्छा नहीं है और अभी एक बज भी चुका है तो आज मसुरी पर रुकते हैं फिर कल कुछ साइट सीन देखते हुए हम डोग धनोल्टी जाएंगे वहीं सही रहेगा तो चलो एक अच्छा सा होटेल ढूनते हैं और आज का वीडियो यहीं पर खतम करते हैं मिलते हैं कल सारे डिटल्स श्यार करेंगे मुसुरी में मैं कहा हूँ पॉंसर होटेल को हूँ होटेल कोस्ट क्या है और मुसुरी के सराउंडियूंस आपको दिखाएंगे तो स्टेए टून कल कर वीडियो जरूर देखना हूँ तो फटा टाइम बिंग टाटा बाइबाए यह परकिंग है क्या